नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम द हिंदू में पब्लिश एक संपादकीय जिसका शीर्षक है वायरस वेरिएंट, इस पर चर्चा करेंगे और इंडियन एक्सप्रेस में पब्लिश एक आर्टिकल जिसका शीर्षक है new welfarism of India's right, इस पर भी चर्चा करेंगे। तो चलिए अपनी चर्चा की शुरुआत करते हैं द हिंदू में पब्लिश आज के इस संपादकीय से जिसका शीर्षक है वायरस वेरिएंट। और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय स्वास्थ्य प्रबंधन से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इस संपादकीय का आधार है कोरोना वायरस। अब हम यह देखते हैं कि आखिर कोरोना वायरस चर्चा में क्यों है। हालांकि कोरोना वायरस तो साल भर से चर्चा में है, परंतु वर्तमान में कोरोना वायरस की जो चर्चा हो रही है उसका कारण है कोरोना वायरस के एक नए वेरिएंट का सामने आना। यह वेरिएंट कोरोना वायरस के म्यूटेशन का परिणाम है। क्या होता है म्यूटेशन? तो वायरस म्यूटेशन यानी बदलाव का अर्थ है कि वायरस की आनुवांशिक श्रृंखला में परिवर्तन। SARS Covid two single RNA virus होता है। म्यूटेशन का अर्थ उस क्रम में बदलाव से है जिसमें मॉलिक्यूल की क्रम से व्यवस्था होती है, और आरएनए वायरस में म्यूटेशन अक्सर तब होता है जब वायरस अपनी कॉपी बनाने में गलती करता है। और वैज्ञानिकों का मानना है कि वायरस की नई किस्म में कम से कम 23 महत्वपूर्ण बदलाव हुए हैं। तो जरा अब हम बात करते हैं इस नए वेरिएंट की। इस नए वेरिएंट का नाम है VUI twenty twenty twelve oblique zero one और इसका यह जो नामकरण किया गया है, नामकरण किया गया है यूनाइटेड किंगडम के चिकित्सा वैज्ञानिकों के द्वारा। जैसा कि हमने पहले ही देख लिया कि इसमें कितने प्रकार के महत्वपूर्ण बदलाव हुए हैं, इसमें 23 प्रकार के महत्वपूर्ण बदलाव या म्यूटेशन हुए हैं और इसी में से एक म्यूटेंट्स है, उसका नाम है N five zero one Y, जिसमें संक्रमण फैलाने की मजबूत क्षमता है। अगर हम N five zero one Y की बात करें तो यह म्यूटेशन स्पाइक, मतलब कोरोना वायरस का जो स्पाइक होता है, उस स्पाइक के सबसे महत्वपूर्ण हिस्से को बदल या उसको परिवर्तित कर देता है। अब यहां पर यह है कि स्पाइक का क्या योगदान होता है, तो जो स्पाइक की हम यहां पर चर्चा कर रहे हैं, स्पाइक प्रोटीन का इस्तेमाल वायरस हमारे शरीर की कोशिकाओं में घुसने के लिए करता है।
और यह तेजी से वायरस के अन्य स्ट्रेन की जगह ले रहा है। कोविड 19 जीनोमिक्स यूके कंसोर्टियम के अनुसार यह जो वेरिएंट है, इस वेरिएंट का कारण हो सकता है कि किसी मरीज का लंबे समय तक कोरोना से संक्रमित रहना और उस मरीज के कमजोर रहने के कारण या उसमें प्रतिरोधक क्षमता की कमी होने के कारण वहां पर कोरोना वायरस ने अपने आप को म्यूटेंट कर दिया। और एक दूसरा कारण है कि प्राकृतिक रूप से वायरस समय के साथ मजबूत होते हैं और अपनी प्रकृति को बदलते हैं। अगर इस नए वेरिएंट की तुलना हम मूल कोरोना से करें तो जैसा कि यह बताया जा रहा है, 70% ज्यादा तेजी से इसमें संक्रमित करने की क्षमता है। हालांकि यह जो तथ्य दिया जा रहा है इसका लैब में सत्यापित होना अभी बाकी है। अब ये कि इस नए वेरिएंट का पता कब चला, तो इसका पता चला सितंबर 2020 में और 20 दिसंबर को यूनाइटेड किंगडम के वैज्ञानिकों ने यह बात कही कि यह वेरिएंट तीव्रता से बढ़ रहा है और इसी वेरिएंट के कारण नवंबर से यूनाइटेड किंगडम में कोविड के मामले बढ़ रहे हैं। अगर हम और वेरिएंट की बात करें कोरोना वायरस की, तो इसी के जैसा एक मिलता जुलता वेरिएंट है 501V2 और यह वेरिएंट कहां देखा गया? यह वेरिएंट देखा गया साउथ अफ्रीका में। एक और भी वेरिएंट है जो फरवरी में यूरोप में मिला, यह वेरिएंट है D614G। अब जो वेरिएंट है उसका प्रसार कहां कहां तक हो चुका है, तो उत्तरी आयरलैंड को छोड़कर पूरे ब्रिटेन में यह फैल चुका है। उसके अलावा डेनमार्क, इटली, फ्रांस, नीदरलैंड और ऑस्ट्रेलिया में भी यह वेरिएंट मिला है। दक्षिण अफ्रीका में भी कोरोना वायरस से मिलते जुलते एक वेरिएंट मिले हैं, परंतु ब्रिटेन के वेरिएंट से यह अलग है। अब एक महत्वपूर्ण सवाल यहां पर यह है कि कोरोना वायरस के विरुद्ध जिन वैक्सीन को अप्रूवल मिल चुका है, ये वैक्सीन इस कोरोना वायरस के विरुद्ध कितने प्रभावी होंगे? तो वैज्ञानिकों के अनुसार ये दवाइयां या वैक्सीन या टीका प्रभावी होंगे, क्योंकि इस बात का कोई सबूत नहीं है कि नए स्ट्रेन संक्रमण को अधिक घातक बनाता है। विकसित टीका निश्चित रूप से इसके लिए कारगर साबित होगा। और देखिए कि National Institute of Mental Health and Neuroscience कहां पर, बेंगलुरु में है, तो इनके अनुसार स्पाइक प्रोटीन के एक हिस्से में अकेला न्यूक्लियोटाइड परिवर्तन हुआ है, इसलिए रोग और निदान में कोई असर नहीं होगा। मतलब ये कि जो कोरोना वायरस का नया वेरिएंट आया है, इससे कोरोना वायरस के लिए जो दवाइयां अभी तक विकसित की गई है उसके इलाज में किसी प्रकार की कोई बाधा नहीं आएगी। कोरोना वायरस के विरुद्ध जो वैक्सीन का विकास किया गया है तो उसमें कोरोना वायरस के स्पाइक प्रोटीन के विरुद्ध एंटीबॉडी निर्माण करने की क्षमता है। साथ ही इस वैक्सीन में टी सेल प्रतिरक्षा भी है जो वायरस को समाप्त करने में महत्वपूर्ण होगा। हां, यहां पर यह बात जरूर कही जा रही है कि वायरस में म्यूटेशन हो रहा है, मतलब उसमें बदलाव हो रहा है, इसलिए संभावना इस बात की है कि वैक्सीन में थोड़े बहुत बदलाव की जरूरत पड़े। और नए वेरिएंट आने के बाद अब यह आवश्यक हो गया है कि कोरोना के टीकाकरण के पश्चात वैक्सीन के प्रभाव पर निगरानी हो, मतलब जिनका जिनका वैक्सीनेशन किया जाएगा उस पर क्या प्रभाव पड़ा है उसकी निगरानी हो। साथ ही साथ वैक्सीनेशन के बाद अगर व्यक्ति के शरीर में कोरोना का अगर कोई भी ऐसा एक अंश छूट गया हो जो कि म्यूटेंट हो चुका हो तो उसकी भी खोज हो। सार्स कोविड टू एक आरएनए वायरस है, जैसा कि हम पहले ही जान चुके हैं, और इसमें म्यूटेशन की दर ज्यादा होती है, इसीलिए वैक्सीन अनुसंधान में इस दृष्टिकोण को नजरअंदाज ना किया जाए। तो इस प्रकार हमने इस संपादकीय के द्वारा नए कोरोना वेरिएंट पर चर्चा की। अब हम बढ़ते हैं अपने आर्टिकल की ओर, जिसका शीर्षक है new welfarism of India's right. और यह आर्टिकल जीएस पेपर टू में शामिल विषय सरकारी नीतियां एवं विभिन्न क्षेत्रों में हस्तक्षेप के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस आर्टिकल को विस्तार के साथ। इस आर्टिकल का आधार है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के पांचवें दौर का सर्वे। जैसा कि हम जानते हैं कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के पांचवें दौर का जो सर्वे हुआ है उसमें विभिन्न आयामों जैसे कि स्वास्थ्य, पोषण और गुणवत्तापूर्ण जीवन को शामिल किया गया है। परंतु यहां पर जो हम विशेष रूप से चर्चा करेंगे वह चर्चा करेंगे दो मुद्दों पर। पहला, राज्य के नए कल्याणकारी स्वरूप पर, जिसको कि यहां पर नाम दिया गया है न्यू वेलफेयरिज्म। और दूसरा मुद्दा जिस पर हम चर्चा करेंगे वह है बाल स्टंटिंग, चाइल्ड स्टंटिंग। हम पहले बात करते हैं नए कल्याणकारी स्वरूप पर या न्यू वेलफेयरिज्म पर। देखिए, विगत छह वर्षों में पुनर्वितरण और समावेशन के विशिष्ट दृष्टिकोण को देखा गया है। यह विशिष्ट दृष्टिकोण क्या है? यह दृष्टिकोण यह है कि आधारभूत स्वास्थ्य और प्राथमिक शिक्षा जैसी सेवाओं की पूर्ति को प्राथमिकता नहीं दी गई है, बल्कि आवश्यक वस्तु एवं सेवा जैसे कि बैंक खाता, रसोई गैस सिलेंडर, शौचालय, विद्युत, आवास, जलापूर्ति को सब्सिडी रूप में महिलाओं, गरीबों और वंचितों को उपलब्ध कराया गया है। नए कल्याणकारी स्वरूप पर चर्चा करने से पहले हमें कुछ चेतावनियों पर यहां ध्यान देना आवश्यक है। वह देखिए क्या। पहली चेतावनी तो यहां पर यह है कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के पांचवें दौर का जो सर्वे जारी किया गया है उस सर्वे में 22 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को शामिल किया गया है।
जो देश की कुल जनसंख्या का चौवन प्रतिशत ही कवर करते हैं और इसमें कई बड़े राज्यों से संबंधित आंकड़े शामिल नहीं हैं। दूसरी चेतावनी कि चर्चा में केवल कुछ सरकारी कार्यक्रमों जैसे महिलाओं के बैंक अकाउंट को खोलना, विद्युत आपूर्ति, स्वच्छता, रसोई गैस सिलेंडर को शामिल किया गया है। और चर्चा के दौरान हमें यह बात ध्यान में रखनी है कि विद्युत तक पहुंच का अर्थ यह नहीं है कि परिवारों को 24/7 बिजली मिल रही है, मतलब लगातार विद्युत की आपूर्ति हो रही है। और दूसरा, रसोई गैस तक पहुंच का अर्थ यह नहीं है कि प्रतिदिन रसोई गैस की उपलब्धता घर में बनी रहती है, या यूं कहें कि हर घर में प्रतिदिन रसोई गैस का उपयोग खाना पकाने में किया जाता है। अब हम विस्तार पूर्वक चर्चा करते हैं कि छह वर्षों के कार्य के अंतर्गत जो पहली चर्चा है वह यह है कि बहत्तर प्रतिशत महिलाओं के पास बैंक खाता हो चुका है और इसमें से यह जो बैंक खाता महिलाओं का हुआ है वो उनका इस्तेमाल करना जानती हैं। उसके बाद अंठानवे प्रतिशत घरों तक बिजली की पहुंच हो चुकी है, सत्तर प्रतिशत घरों में स्वच्छता की स्थिति में सुधार हुआ है, साठ प्रतिशत घरों की रसोई गैस सिलेंडर तक पहुंच हो गई है। अब हम बात करते हैं दूसरे बिंदु की कि 2015 के बाद वस्तुओं और सेवाओं की डिलीवरी की दर 2015 से पहले की तुलना में बढ़ी है और यह खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में देखा जा रहा है। तो जरा आंकड़ों पर गौर करते हैं। यहां 2015 बॉक्स में लिया, 2015 से पहले और 2015 के बाद। इसमें सबसे चौंकाने वाला परिवर्तन महिलाओं के वित्तीय समावेशन एवं सशक्तिकरण से संबंधित है। वह इस तरीके से कि महिला वित्तीय समावेशन की दर 2015 से पूर्व कितनी थी? 1.5%, 2015 के बाद कितनी है? 7.1%। आगे देखिए, स्वच्छता तक पहुंच 2015 से पहले क्या दर थी? 1.5%, 2015 के बाद दर क्या है? 3.4%। रसोई गैस तक पहुंच 2015 से पूर्व 0.8%, 2015 के बाद 5.6% और विद्युत तक पहुंच 2015 से पूर्व 2% और 2015 के बाद 3.4%। और तीसरे बिंदु के अंतर्गत देखिए क्या है कि स्वच्छता संबंधित जो वास्तविक आंकड़े हैं वो सरकारी दावों से कम है, क्योंकि सरकारी दावों में यह बात कही जा रही है कि शत प्रतिशत खुले में शौच मुक्त हो चुका है, परंतु वास्तविक आंकड़ा कितना है? मात्र 70%, और बिहार में यह कितना है? 50% से भी कम।
तो यहां पर हमने बात क्या की, हमने यहां पर बात की है न्यू वेलफेयरिज्म की। अब हम बात करते हैं चाइल्ड स्टंटिंग की। चाइल्ड स्टंटिंग हमें यह पता है कि बच्चों की लंबाई का उनकी उम्र की तुलना में कम होना, और इसके लिए जो माप का आधार है वह WHO का मानक होता है। और भारत में सरकारी कार्यक्रम में सफलता की कमी और सामाजिक निष्क्रियता के कारण चाइल्ड स्टंटिंग हमेशा से एक समस्या रही है। 2000 से लेकर 2015 के बीच में बाल स्टंटिंग के मामले में धीमी गति से ही गिरावट देखी गई, परंतु 2015 ईस्वी के बाद से सुधार की गति की दिशा विपरीत हो गई, खासकर शहरों में। इसका अर्थ यहां पर यह है कि बाल स्टंटिंग की दर में वृद्धि हुई। स्टंटिंग के मामलों के बढ़ने के कारण आखिर क्या हो सकते हैं? तो सबसे बड़ा कारण हो सकता है पोषण में कमी। पोषण में कमी का कारण क्या हो सकता है? तो उपभोग के स्तर में कमी, और उपभोग के स्तर में कमी का कारण क्या हो सकता है? परिवार की आय में कमी का होना है। तो हम यहां पर दो स्थितियों को देख रहे हैं। तो एक तो हम नए कल्याणकारी स्वरूप की सफलता देख रहे हैं और दूसरा बाल स्टंटिंग की विफलता देख रहे हैं। तो हम यह देखते हैं कि नए कल्याणकारी स्वरूप की सफलता एवं बाल स्टंटिंग की विफलता के आखिर कारण क्या है। तो नया कल्याणकारी जो स्वरूप है वह दो चीजों पर आधारित है। पहला, सरकार की प्रतिबद्धता पर, और दूसरा राजनीतिक गणना पर। सरकार की प्रतिबद्धता क्या? तो सरकार यहां पर क्या कर रही है कि दशकों पूर्व विकास की जो अवधारणा प्रारंभ की गई थी कि विकास को कैसे साकार करना है, उसी अवधारणा पर सरकार ने काम किया है। मतलब विकास के आधारभूत आवश्यकता वाले दृष्टिकोण को अपनाना। और यह सीधे तौर पर यहां पर बात हो रही है बहुआयामी निर्धनता सूचकांक की या मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स की, जिसमें गरीबी रेखा से अलग जनसंख्या के आवश्यक या मूलभूत वस्तुओं या सेवाओं तक पहुंच की गणना की जाती है। इसके अलावा सरकार की प्रतिबद्धता का जो दूसरा एंगल है वह क्या है कि योजना की सफलता को निर्धारित करने के लिए नई तकनीक के प्रयोग पर बल देना। और नई तकनीक के प्रयोग का मतलब यहां पर यह है कि हम बात कर रहे हैं जैम ट्रिनिटी की, मतलब जनधन योजना अकाउंट, आधार और मोबाइल का प्रयोग या इनके प्रयोग को बढ़ावा देना ताकि समावेशन की प्रक्रिया में वृद्धि हो। और दूसरी चीज जिस पर हम बात करने वाले हैं वह क्या है? राजनीतिक गणना। यह क्या है ये देखिए, कि मूर्त या टेंजिबल, मतलब जिसे हम देख सकते हैं, जिसे हम छू सकते हैं, जिसे हम अनुभव कर सकते हैं, तो मूर्त वस्तु सेवा की पूर्ति बेहतर राजनीतिक अवसर प्रदान करता है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि आम लोगों को यह सुविधा सीधे नजर आती है और इन वस्तुओं और सेवाओं की पूर्ति से संबंधित माप और निगरानी करना भी काफी आसान है। जैसे देखिए, पारंपरिक सरकारी सेवाएं जैसे प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना, तो यह एक अमूर्त सेवा है, जबकि शौचालय की सुविधा दी गई है या नहीं दी गई है यह प्रत्यक्ष रूप से दिखता है। और बाल स्टंटिंग की असफलता के क्या कारण है वह देखिए कि बाल पोषण स्तर में वृद्धि एक प्रकार से अमूर्त लाभ है, जिसे मापना, जिसकी निगरानी करना और जिसके लक्ष्य को प्राप्त करना अपने आप में एक कठिन कार्य है। अगर घर के स्तर पर हम बात करें, मतलब हाउस होल्ड के स्तर पर बात करें, तो कहां तक और किस सीमा तक बेहतर पोषण की सुविधा दी जा रही है इसे नहीं देखा जा सकता है। और बेहतर पोषण के परिणाम भी तो देर से आते हैं, तो बेहतर पोषण का परिणाम तुरंत राजनीतिक लाभ के दृष्टिकोण से अच्छा नहीं है। और यह भी सच है कि बेहतर पोषण के लिए केवल राज्य आधारित प्रयास ही काफी नहीं होता है, बल्कि परिवार की मजबूत आर्थिक स्थिति, परिवार की उच्च क्रय शक्ति और परिवार का उपभोग स्तर भी काफी मायने रखता है। तो अभी जो दो परिणाम हमें देखने को मिल रहे हैं, एक परिणाम हमें देखने को मिल रहा है न्यू वेलफेयरिज्म से संबंधित और दूसरा परिणाम हमें देखने को मिल रहा है बाल स्टंटिंग से संबंधित। तो इन दो परिणामों से दो निष्कर्ष तो जरूर निकाले जा सकते हैं। वह क्या? तो पहला कि सरकार को मौलिक या मूलभूत और राजनीतिक इन दोनों दृष्टिकोणों के मध्य सामंजस्य को स्थापित करनी चाहिए, और दूसरा कि लोक कल्याण से संबंधित, चाहे वो मूर्त हो या अमूर्त हो, इन दोनों कारकों पर बराबर ध्यान देने की आवश्यकता है, क्योंकि पोषण स्तर में वृद्धि के लिए दोनों कारकों का महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो इस प्रकार इस आर्टिकल के द्वारा हमने नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 से संबंधित उस दृष्टिकोण को देखा जिस पर सरकार को विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। अब इससे संबंधित प्रश्न प्रश्न है कि कुपोषण स्तर में कमी के लिए यह आवश्यक है कि राज्य आधारित कल्याणकारी कार्यक्रम में मूर्त एवं अमूर्त दोनों कारकों पर बराबर ध्यान दिया जाए। कथन की समीक्षा करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।